हिमाचल प्रदेश में अगले 48 घंटे तक जादतर स्थानों पर बारिश का पूर्वानुमान है मौसम विभाग ने आज के लिए 8 जिलों में 30 बारिश का यलो अलर्ट जारी किया था जिसके बाद शिमला सहित कई जिलों में बारिश होई है मौसम विघ्यान के इंदर शिमला के निदेशक कुलदीप शृवास्तव ने बताया किकल चमबा, कुलू, कांगडा, मंडि में कुछ स्थानों पर भारिश होने की संभावना है बाकी जिलों में हलकी से दर्म्यानी बारिश हो सकती है उन्होंने बताया कि अभी प्रदेश में 3-4 दिनों के दौरान प्रदेश में हलकी से मध्यम बारिश हो सकती है मौनसून सीजन 1 जून से 30 सितंबर तक चलता है ऐसे में संभावना है कि आगामी दिनों में भी मौनसून की बारिश का दौर जारी रहेगा में हमारे पास प्लाइट से मौड़िट टाजरी की रिनफॉल होने के चांसे हैं और उसके लिए कोई खास बारिश में नहीं की हुई है और देखेंगे कि जो रिनफॉल हमारे पास रियलाइज हुई है वह सबसेदिक कुल्यू में में आपके पास एपोर्ट की गई है कश्मी के उपर एफेट कर रहा है वह आगे की तरफ बूब करेगा तो उसका थोड़ा बहुत प्रभाव हमारे पास कल देखने को यहां चल्पदे से मिलेगा और साथ पर देखेंगे कि आगे की दिनों में जो है लाइट से बॉर्रेट कर आगरी इनफॉल होने की चांसे है तो कल जो आपके बाद 3-4 डिस्टिक है जैसे की कामिरा चंबा कुलू और मने डिस्टिक कुछ और करके बाकी एरिया के लिए ग्री रहेगी और लाइट रिंफॉल होने के चांसे हैं और आगे के दिनों में भी मुक्यता लाइट से मोड़ेट इनफॉल अगे तीन से चार मियानी शुरू होती है लेकि जो फिलाल जो मांसुन का सीजन होता है रहे पास एक जून से लिए तीस सितम बरतब होता है तो भी फिलाल हम लोगों अम्मित कराएं कि यो मांसुन के रहेगी ज़्यादा से योगराश शर्मा की रिपोर्ट झाल